अज़ा आपका हार्दिक स्वागत है आज हम भारत की दाजदानी दिल ले के अंदर और हमारे साथ ऐसी सक्सियत है जिनों ने अजयन में पढ़ाने में पूरा योगदान दिया और आज अलिगड़ मुस्ली उनिवेस्ट्री के बाइस चांसलर है और इस समय बरत्मान में जो ला फैकल्टी है और ला को बहुत अच्छे दंसे पढ़ाते हैं जिसे कानून का आज आता पढ़ाते हैं आई हम बात करते हैं स मैं आप से अर्श करूं आज हमारे हिंदुस्तान की बिड़ंबना यह है कि कॉंसिटूशन आप इंडिया की सुपर मेसी जो है उसको लोग छोड़कर अपने मन तक लगा रहे हैं जिसकी वज़़ा से प्राब्लम है क्योंकि कॉंसिटूशन आप इंडिया में माइनॉरिट जिसमें मुसल्मान आता है और कृष्ययन आती जयन ते व्छ drives likewise आप्रहunter को प्रोटेक्षन पर कि जिम्मेदारी होती है कि उसको आप आराई आए अगर वह नहीं वह हो एक खास फिलोसफी और खास अंदाज से और खास आडिलोजी के तहट लोग समझने की कोशिच कर रहे हैं और वो शायद इसको भूल गए है कि इंडिया की ब्यूटी उसकी डाइवर्सिटीज में है उसके डिफरेंट रेलिजन और डिफरेंट कल्चर में है और जितनी और अगर उसको कोई गवर्मेंट नहीं फालो करती है तो गवर्मेंट की हटदर्मी है और वो कॉंस्टूशन की खराबी नहीं है तो मैं समझता हूँ जो खलफशार आज समाज में आपको दिखाई दे रहा है वो कॉंस्टूशन की डिवियेशन से है और अफसोस के साथ वो शायद डिफरेंट अधर कम्यूटीज के जो राइट सेंड अबलिगेशन हैं उनको वो भूल गए हैं और बहुत सारे इशूज ऐसे लेके वो खड़े हो गए जैसे लब जिहाद का मसला है जैसे उन्होंने काव स्लाटर और उसके मीट के खाने ना खाने का मसला है और एसे इशूज हैं जिससे की मुसल्मान अपने को बहुत इंसीक्योर फिल किया और इतना तक ही नहीं उन्होंने यूपी का एलक्षन हुआ तो यह कहते हुए पाएगे हमें मुसल्मान के वोटों के हमें जरूरत भी नहीं है और यह हिंदुत्वा जो है उनकी बहुत काम में उन्होंने एलक्षन जीता और और बहुत थंपिंग मजार्टी से जीता और वो शायद उनकी बिलीफ है कि डिमॉक्रेसी मेंस मजॉरिटी और मजॉरिटी अगर हिंडू हैं और एक जगा सालीड हो के हमारे साथ हैं तो हमको और माइनार्टी या और कम्यूटी के मेंबर इसको हमें परवा करने की ज़रूरत नहीं शायद उनकी मैं इस वह भूली कहूंगा और अब जब समाज में सब खलफशार पैदा हो गया और सारी पब्लिक परेशान है और लोगों में सिक्यूरिटी है तो अब दूसरा बड़ा मुद्दा जो इस वक्त है जो जो इलक्षन हमको तो वहीं पर मंदिर बनाना है इट मेंज कि उनको जुडिशरी की कोई कदर नहीं है जो कैसा नहीं होना चाहिए और मेरे नजदीक जब सुप्रिम कोट में यह मामिला पेंडिंग है तो इसको सब जुडिस कहते हैं इस पर कोई पब्लिक बहस ही नहीं होना चाहिए क्य किया है कि अगर सुप्रिम कोट डिसीजन देता है और वो मुस्लिम के फेवर में होता है तो हिंदू लगता है कि उसको बरदाश नहीं करेगा और सिबिल वार ना हो जाए और मुसल्मान कहता तो है कि जो सुप्रिम कोट डिसीजन देगा वो मुझे मान है लेकिन अगर वक्ट की प्रापरटी कभी टांस्वर नहीं होती है। वक्ट प्रापरटी में मस्जिद बनी है। और उसके साथ जो है वह ग्रेव याइड है। कबरिस्तान है तो वह अगर सुप्रिम कोड को कहते हैं यह टाइटिल सूट है और रिकारड़ेड उनकी वक्प्रापरिटी है और वह लाग को बदला नहीं जा सकता है लहाजा जो चबूतरा यह सब जो बात हैं यह तो हिंडूज ने बाद में जबर्दस्ति करकर के बनाया है और डिस्टिक अड्मिनिस्रेशन ने कभी खुल करके इस मामिले में पढ़ा नहीं कि टाइटिल मुसल्मानों की है यहाँ तुमने क्या बनाया है इसको हटाओ उन्होंने लाइंड आर्डर के नाम पर उसको स्टेटस को कर दिया जियो कुछ चीज यह हो बनी रहे और इसी लाड रामा जो है यह भी तो एक पैगंबर की शकल में और लाड केश्णा भी पैगंबर की शकल में और एक लाग चौटीस हजार तकरीबन पैगंबर इस दुनिया में आए तो प्रॉफिट मुम्मद हमारे लास्ट है मोस्ट रिवर्ड है लेकिन उसका अलाब हो दी पैग लेकिन अब जो प्रातत्त के जो विश्य सग्य है उनसे जानकारी मिलिए कि वहां बुद्ध के अविश्य मिले हैं नहीं इस इस इसू में बताओं मैं फिर वही कहूंगा कि मामला सब जूरी से बात नहीं लेकिन आर्केलोजिकल सर्वे आफ इंडिया की तरफ से हिंदू औ दोनों कोर्ट में एफिडेविट दिये कि इस पर खुदाई होनी चाहिए और खुदाई करके उस मस्जिद के नियू के अगल बगल देखना चाहिए कि क्या हिंदू रेलिजिन और कल्चर की कोई चीज वहां पाई जाती है कि तो जब खुदाई हुई तो वह रिपोर्ट इस बात को कहती है कि वहां के वहां जो नीचे कुछ चीजें मिली हैं वह हिंदू रेलिजिन और कल्चर से उन पत्थरों का तालूख है जानकारी चाहिए कि अभी तकक्रचा संबेधान है आप उनका जो इतिहास है हमारा हिंदू सब कहीं व्याक्या नहीं की गई है आप त अब तो हिंदू की बहुत वाइड डिफिनिशन दी गई है हर जगा है कि जो मुसल्मान नहों जो क्रिशियन नहों जो पार्सी नहों और जो सिक और जैनीज नहों वह उनको छोड़ करके जो पापुलेशन हिंदूस्तान में रह रहे हैं सब हिंदू समझ गया तो इस तरीक करने वाली बात है साइद आप लोगों के माध्यम से पढ़ा और आपने पढ़ाया है जिस समझ देश आजाद हुआ था तो उस समझ जो यहां के जो मूल नवासी थे जो मुसलिम थे बटवारा हुआ था तो उन्होंने जिना जी की बात नहीं मानी पुलावनवी जी की बात नहीं मानी वह लोग भारत के अंदर ही रह गए लेकिन वह अपने आप को यहां का नागरिक मानने हैं लेकिन उनको यह पना क्यों नहीं देजा रही और यह उनको यह असा अत्या चाहर करना है जब पार्टिशन हुआ है तो पार्टिशन के बाद पाकिस्तान बन गया हिंद पाकिस्तान में पाकिस्तान जाना चाहा उसकी जो जमीन थी जो भी यहां माल दौलत थी उसका मोबजा उसको दिया गया और अपने मज़ब अपने अपने business, अपनी बैपार, अपनी education, सब को equality का right दिया गया है, जैसे कि हिंडूस का है वैसे Muslims का है, और ये सवाल तो आज किसी responsible आदमी को करने का हकी नहीं है, कि मुसलमान second grade का citizen है, या पाकिस्तान क्यों नहीं चला गया हरदर्मी की बात हैं, वह तन्यत होती है, हमारे पुर् responsible लोग हैं, जो इल्मियत नहीं, बल्कि मैं उनको मुतलग जाहिल कहूंगा, वह population आज मुसलमानों पुंगली उठाती है, और कहती है कि आपको पाकिस्तान चला जाहिए था, हम क्यों पाकिस्तान चले जाए, हमारी जमीन यहां है, हमको protection मिला, हमें constitution protection मिला हमें, और जो ऐस बात करके मुसलमानों को डराने धमकाने की बात करते हैं, वह बिल्कुल बात करते हैं, यह माना जाए कि पहले मुसलमानों को टार्गेट बनाया और जब मुसलिम और दलित कुछ पढ़ लेकर आगे आने की बात आई, उनके अपना अधिकार मांगने की बात आई, तो उनको को सोचा कि इस तरीके से मानेंगे तो इनका जो संविधान है उसके साथ छेड़ चाड़ की जाए तीन तलाग का मामला आया अगर को जब धर्म निर्पेक्ष राजी है हमारा धर्म निर्पेक्ष कंट्री है तो इसमें किसी के धर्म पर इंटरफेर करने का इनको क्या मतलब है इसी तरीके से स्चेडूल कास को कंस्ट्टूशनल राइट्स दिये गए हैं और हिंदुत्वा की भावना से उतप्रोथ हो करके जो अपर कम्यूटी है उसको इस तरीके की बात नहीं करना चाहिए और करती है तो गलत है लेकिन हमें ऐसा लगता है कि चुई 2019 का एलक्षन ब को ओट मिल जाए तो वह सबकर लेकिन इसका तालूब का वह प्रोग्राम देखा दो अपरेल का जो जिसे अभी सुप्रीम कोड ने एक जज्जमेंट दिया था कि जो एक अट्रोशीटी वाला जो मामला था वह लोगों को बरदास नहीं हुआ उन्होंने दो अप्रेल को उसकी मैं समझता हूँ बरतरी होती है तो मैं समझता हूँ कि यह जो गठमंदन की अब राजनीश चल पड़ी है यह वक्त की ज़रूरत है अभी मायाबती जी और अखलेश यह सपा यह दोनों मिली हैं कांग्रेस को मिला के चलने मों बिलीप कर रहे हैं और चोटी पार्टि अग्रवाल यह सब को मिला करके कितना आप आगे बढ़ेंगे और हम आपकी टांकी चलेंगे इस पर राज दिन काम हो रहा है और इसलिए मोधी सरकार को अबड़न लगी है कि सब को खुश करने में अपीस करने में लगे हैं लेकिन वक्त बहुत कम है अब इनके पास और इन जाते हैं जब बात मानता हूं पहली बात है कि लाड बुद्धा उनका प्रभाव और उनका इंफ्लिएंस आप बाहर मुल्क में जाहिए तो वाकई लगता है कि टू थर्ड वर्ल लाड बुद्धा के खेमे में था मैं जब गया मलेशिया तो वहां दूसरे नंबर की पॉपुलेशन चाइनीज है 38% है और हर आदमी को देखो तो लाट बुद्धा हर आदमी को देखो तो उन्होंने बताया सर हम लोग बाईबर तो चाइनीज हैं लेकिन मेरा मजहब जो है लाट बुद्धा है और चाइना मे कभी अफगानिस्तान में टॉलेस्ट लाट बुद्धा के स्टेची को जब गिरा दिया गया था वर्ल में रियक्शन होगा था अभी हम थाइलेंड कुछ दिन पहले गये थे हर दस कदम पे लाट बुद्धा की तो लाट बुद्धा का बहुत इंफलेंस है तो जब हमारे म सब्सक्राइबवी लेकिन जो मुल्का लीडर होता है वो उस तरीके का डमरूप जाता है जहां बंदर नाचता है तो वो अगर हमारा प्राइम मिनिस्टर एक अच्छा वकता है और अपने को सेल करता है हर केंटी में जाता है तो अपने इंडियन्स की एक मीटिंग करता है तो वहां की आडियन्स पर वहां की अमबैसी रिपोर्ट करती होगी कि सच जो आप पब्लिक मीटिंग लेंगे वो इ पुरी चैन बना लिए एक लिश्ट बना लिए कि उनी को गरस्पार किया रहा हूं यहां तक पुलिस वाले खुद जीना लेते हैं हाथ में और दूसरे घर में चड़ जाते हैं और यहीं नहीं देखते किसी भेहन वेटी क्या है नहीं देखे एक बात मैं इसमें बहुत साफ क कहना चाहूंगा जो वक्त की हुकूमत होती है सारे सारे पॉलिस कुछ को छोड़ करके आई एस ऑफिसे पॉलिस फोर्स और जितने एक्जिकिटीव अथार्टीज है जुडिशरी पे थोड़ा बचा था था एक पॉब्लिक सरे वह सब गॉवर्मेंट के यसमें होते हैं तक तो पता चला कि दो तीहाई उफिसर बदल दिया क्यों बदल दिया कि वह आफिसर उनके इस कीम के मताबिक काम नहीं कर सके लेहाद दूसरे और और को बंद कमरे में चीफ में उसके हाँ चीफ सिक्रेटी के यहां जहां स्टांसफर होती है उसके पहले कुबुलवा लिया जाता है कि आप वहां जाएंगे तो ऐसा करेंगे यहार मैं लास्ट कुश्चन पर आता हूं सिर्फ आपने कानून पढ़ाया है और काफी प्रण देता है क्या आगे पीशे का नहीं सोचते हैं कि हम जज्मेंट क्या दे रहे हैं नहीं एक बात मैं बताओं हखिकत तो यह है कि जो कोई भी जज्ज हो उसका हाथ और दिमाग कानून सेट करता है और कानून जब सेट करता है तो उसके लिए जिन दफात में मुकदमा होता है उन दपाद पर कानून भी होता है और और कानूनी नजीरें भी होती है उनको फालो करको जज्मेंट देता है जहां आपने बिबेग की बात आती है कुछ उसको सोचने के समझने कैसे करें तो वह सकता है इसलिए की अभी जो जो एक टूसीटी का जज्मेंट दिया है उसमें जिनको एड़ोकेट जनल एड़ोकेट सॉलिटर्थ उनको जाना चाहिए था इस समय यह सरकार को इसमें अपना रॉल चाहिए लेकिन रॉल अधा नहीं करा और वह सरकार के मुठाविक उन्होंने जज्मे अपे ह Surely गोर्म की मौकिप को प्रजंट करते हैं और गोर्मेंट आफ इंडिया का किसमे स्वाइदा है किसके नुकसान है इसके अपने मंकिना मिनिस्से उनको बाकायदे बुला करके के मामिला अ कह से करना और उनका था है म्योर्म इसको करता है और state label में educated journal करता है एडीशनल educated journals करते हैं तो यह कोई बात नहीं है वो अपनी government अपनी सरकार के लॉयल होते हैं और उस लहाज से करते हैं जैसे सरकार चाहते हैं और कभी बड़े lawyer का सॉलिशिटर और अटॉर्णी जनल होता है तो गवर्मेंट को आगाह करता है कि यह मामिलया चलने वाला नहीं जैसे आप चला रहे हैं आज नहीं तो कल हम फेल हो जाएंगे तो पब्लिक में बदनाम हो जाएंगे आज जैसे बहुत सारे केसेज में हो रहा है जो आपका ची करके प्रॉब्लम क्रियेट कर रही है हमारे पास कानूनी सलूशन नहीं है और हम कोई कानूनी सलूशन देते हैं तो कहते हैं अपने मंसिला बना ले रहे हैं अब देखिए एक से साफ इनिटिंग इस बैड एक ज्याती ज्याती से बहुत आगे निकल जाती है तो बुड़ी इसलिए तो चार जज़ेश पब्लिक के बाहर आ गए थी इसलिए तो चार जज़ेश कहें कि जो रोश्रम बनता है नहीं लोगतंत खत्रे में है और जो किस बिंच में के सुना जाएगा उसमें सिर्फ हमारा चीफ जश्री जो है वो अपने दोस ज़जों को कर लेता है और दो जज़ेश के कान में फूंक देता है कि इसका जज्वेन्टा इसे होना चाहिए लेहीं तो सब बगाबती और इंडिया की जुडिशयल हिस्ट्री में बहुत बड़ा बद्गुमा दाग है जो हमारे जुडिशेरी के बारे में पबलिक का फेथ खतम होता जा रहा है और ऐसा हुआ तभी हमारे चार्ड सुप्रीम कोर्ट का ओरनेबल जजेज प्रेस को रिपोर्ट किया और अभी वो शेलम जो दूसरा है जैज उसने फिर बगाव अठानी है यह पहली मर्दबा हुए जुडीशरी इस वक्त इक्सपोज हो चुकी है जुडीशरी गौर्मेंट इंडिया का दाया बाया हाथ हो के काम कर रही है जबकि जुडीशरी मस्ट बी इंडिपिंडेंट इंपार्शन ओनेस्ट की फेथ उसमें होना चाहिए लोग कहते थे कि जब अदालत में केश चला गया तो भगवान कहां चला गया वहां दाल दरिया सही हो जाएगा आप क्य आपके मेरिट को डिमॉलिश करने वाला आपको दुश्मत पहुंच जाएगा तो जाएगा यह आज हमारी वाकई इंडिया बड़े बड़े ऐसे पंगट के रास्ते से चल लही है हमें नहीं लगता कि फ्यूचर हमारा जुडिशरी के पॉइंट आप यू से और डिबलमें तरफ हमारी इंडिया के रिस्मांसिब लोग भी कहते हैं हम जगद गुरू बनेंगे हमारा हमारा नौलेज दुनिया में माना जाएगा हमारी टेक्नॉलोजी दुनिया में बढ़ गई हम आठमें मोस् पावर्फुल मुल्क हैं इस दुनिया में हम दुनिया में राज करें सुष्ट मीव अपने मिया मुथ्धू बनाए आप यह बात जब कहें हम आप उसको सौईकार करें दिल से यह सही बात है तब तु बात उसमें है तया कि तक से हैं कि